हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल मस्तान आटो टैक दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इसकार एसी के ब्लोवर के बारे में बहुत सी गाडियों में कभी-कभी ऐसा होता है कि ब्लोवर की स्पीड सिर्फ फास्ट में चलती है स्लो में नहीं चलती एक नमबर दो नमबर तीन नमबर पर हम चलाते हैं तो ब्लोवर नहीं चलता फोर नमबर पर चलाते हैं तो ब्लोवर चल जाता है फास्ट स्पीड में स्लो स्पीड में नहीं चल पाता तो आज हम इस पर बात करेंगे कि क्या वजह होती है जब यह हवा आने लगती है फुल स्पीड में कभी कभी हमें फुल स्पीड पर चलाने की जरूरत नहीं पड़ती और हम चाहते हैं कि स्लो में ब्लोवर चले लेकिन कुछ गाड़ियों में ऐसा नहीं होता तो उस कंडिशन में हमें क्या चेक करना होता है जब यह कंडिशन हमारी गाड़ी में आती है तो उसके लिए आज हम बात करने वाले हैं यह होता है कार एसी का ब्लोवर और इसकी जादा तर गाड़ियों में कम से कम चार स्पीड होती है नहीं तो जादा भी होती है आज कर लेटस्ट गाड़ियों में बहुत जादा स्पीड होती है कुछ इस तरह का होता है एसी स्वीच जब हम इसको घुमाते हैं तो यह चार स्पीड पर चलता है लेकिन बहुत सी गाड़ियों में यह प्राब्लम आती है कि जब हम इसको पूरा गुमा जाते हैं हाई स्पीड पर तक तो ब्लोवर चलता है एक दो तीन नंबर पर स्लो में जरूद होती है चलाने की तो ब्लोवर नहीं चलता तो इसके लिए जो पार्ट खराब हो जाता है व इसको बोलते हैं ब्लोवर रेजिस्टेंस इसकी लोकेशन ब्लोवर के आसपास ही होती है डैश्बोट के अंदर जहां पर ब्लोवर लगा हुआ होता है एसी का उसके पास आसपास में ही इसकी फिटिंग होती है अगर कभी हमारी गाड़ी में ऐसा कुछ होता है तो हम इसको चेक कर सकते हैं कि हमारा resistance खराब हो गया है या वारी में प्रॉब्लम है तो मल्टी मिटर को कर लेते हैं हम 20 पॉइंट पर से और मल्टी मिटर से हम आसानी से चेक कर सकते हैं कि हमारे blower और रसिस्टेंस खराब है यह हमारी गाड़ी में कुछ और प्रब्लम होगी है रसिस्टेंस को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को बीप पॉइंट पर सेट कर लेना हैं और मल्टीमीटर की एक पिन को resistance कि किसी भी एक pin पर टच कर देना है और दूसरी वायर से बाकी बचुई तीनो pin पर लगा कर चेक करना होता है अगर बाकी pin पर beep का sound आता है तो हमारा resistance ऐक है और अगर बाकी pin पर beep का sound नहीं आता तो हमारा resistance खराब हो चुका है है फिर हमें कुछ और चैक करना होता है अगर सभी पीनों पर साउंड आती है तो फिर हमें काड़िकी वाइरिंगotz प्रूस City रिले कि बाकि मीं चीजों को चैक करना होता है कि यहां हमारी गाड़ी का सुषी भी खराब हो सकता है जो ब्लोवर को गुमाता है एक पिंट पर हमने लगा लिया और बागी पिनों पर हम टच करके देखेंगे तो यह बीप आती है यह मेरे हाथ में नया रेजिस्टेंस है इसलिए इसमें सभी पर बीप आएगी अगर आपकी गाड़ी के रेजिस्टेंस में सभी पिनों पर बीप आती है तो आपकी ब्लोवर रेजिस्टेंस ओके है इस पर भी बीप आ रही है इस पर भी बीप आ रही है इस पर भी बीप आ रही है अगर किसी पिन पर बीप नहीं आएगी तो हमारा रेजिस्टेंस खराब है किसी भी मल्टी मिटर से हम इसको बीप पॉइंट पर सेट करके चेक कर सकते हैं तो यह टेस्टिंग का तरीका है इसका वीप पॉइंट यह होता है इस मल्टिमीटर में तो ब्लोवर में कभी-कभी यह ब्लोवर का स्वीच है कुछ गाड़ियों में यह प्राब्लम आती है कि स्लो में तो ब्लोवर ओन होता है लेकिन फास्ट में ओन नहीं होता है उस कंडिशन में हमारा स्वीच खराब हो जाता है स्वीच अंदर से जल जाते हैं खराब हो जाते हैं तो उस कंडिशन में हमें स्वीच को चेंज करना होता है और कुछ गाड़ियों में ब्लोवर हमारा हाई स्पीड पर चलता है, स्लोव स्पीड पर नहीं चलता है, उसमें हमारा ज्यादतर ब्लोवर रजिस्टेंस खराब हो जाता है, यह रजिस्टेंस खराब हो जाता है, अगर स्लोवर में ना चले तो, और अगर हाई में ना चले, तो हमारा switch खराब हो जाता है, switch जल जाता है अंदर से, उस condition में हमें switch को change करना होता है, तो दोस्तों ये थी car AC के blower को speed को क्या चीज़ कंट्रोल करती है, उस बारे में छोटी सी information, उम्मीद है आपको अच्छे लेगी होगी, तो जल्दी मिलते हैं next video में एक नए topic के साथ, thanks for watching,